हेलो एवरीवन, मैं Mamta Bhardwaj from Siddharth public inter college Molanapur. आज हम पढ़ेंगे क्लास नाइन का बायोलॉजी, जिसमें फर्स्ट टॉपिक है कोशिका। तो सबसे पहले कोशिका क्या होता है? समस्त जीवधारियों का शरीर कोशिकाओं से बना होता है। मतलब कहने का ये है कि जितने भी जीवधारी होते हैं उनके शरीर का निर्माण जो होता है कोशिकाओं से ही बना होता है। कोशिका में समस्त जैविक क्रियाएं संपन्न होती हैं। जीवन की जितनी भी क्रियाएं होती हैं वो कोशिका में ही संपन्न होती हैं। कोशिका में पैतृक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाने वाले तत्व पाए जाते हैं। पैतृक लक्षण मतलब जो लक्षण माता पिता में पाए जाते हैं उन्हीं लक्षणों को बच्चों में देखा जाता है, तो उस लक्षण को हम पैतृक लक्षण बोलते हैं। तो इन लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाने वाले जो तत्व होते हैं वो कोशिका में ही पाए जाते हैं। जीवधारी का शरीर एक कोशिकीय या बहुकोशिकीय होता है। तो कहने का मतलब ये है कि जितने भी जीवधारी होते हैं उनका शरीर एक कोशिकीय या बहुकोशिकीय होता है। अब एक कोशिकीय क्या होता है? तो एक कोशिकीय का मतलब वो होता है ऐसे जीवधारी जिनके शरीर का निर्माण सिर्फ एक कोशिका से होता है, उनको हम एक कोशिकीय जीव बोलेंगे। जैसे अमीबा, पैरामीशियम, जितने भी सूक्ष्म जीव हैं वो एक कोशिकीय जीव कहलाएंगे। सूक्ष्म जीव का मतलब ऐसे जीव जिनको हम सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देख सकते हैं, उनको हम सूक्ष्म जीव बोलते हैं। अब बहुकोशिकीय, तो बहुकोशिकीय का मतलब ये होता है, तो बहुकोशिकीय का मतलब ये होता है कि ऐसे जीव जिनके शरीर का निर्माण बहुत सारी कोशिकाओं से मिल के होता है, उनको हम बहुकोशिकीय बोलेंगे। जैसे मनुष्य हो गया, जितने भी जंतु या जानवर हैं ये सारे बहुकोशिकीय कहलाएंगे। अब कोशिका की खोज सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में स्वनिर्मित मतलब अपने द्वारा बनाए गए सूक्ष्मदर्शी की सहायता से किया था। उन्होंने सबसे पहले कोशिका को कार्क की पतली काट में मधुमक्खी के छत्ते के समान संरचना देखी। इस संरचना को उन्होंने कोशिका नाम दिया। कोशिका को जीवन की संरचनात्मक, क्रियात्मक तथा अनुवांशिक इकाई अथवा जीवन की आधारभूत इकाई भी कहते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि कोशिका कोशिका को संरचनात्मक क्यों बोलते हैं? क्योंकि शरीर की संरचना जो होती है कोशिकाओं से ही होती है। और क्रियात्मक क्यों बोलते हैं? क्योंकि शरीर में जितनी भी क्रियाएं होती हैं, जितनी भी जैविक क्रियाएं होती हैं वो कोशिका में ही संपन्न होती हैं। और पैतृक लक्षणों को एक स्थान से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाने वाले जो आनुवांशिक तत्व होते हैं वो कोशिका के अंदर ही पाए जाते हैं। इसीलिए कोशिका को हम जीवन की संरचनात्मक, क्रियात्मक तथा आनुवांशिक इकाई अथवा जीवन की आधारभूत इकाई कहते हैं। अब एक कोशिका सिद्धांत, तो कोशिका सिद्धांत क्या होता है?
कोशिका सिद्धांत को सर्वप्रथम जर्मन वनस्पति विज्ञान शास्त्री मैथियास स्लेडेन अठारह तथा प्राणी विज्ञान शास्त्री थियोडोर स्वान अठारह ने कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो जर्मनी के वनस्पति विज्ञान शास्त्री, वनस्पति मतलब पेड़ पौधे, पौधों का अध्ययन करने वाले विज्ञान शास्त्री थे। इन, इनका नाम था मैथियस स्लेडेन तथा प्राणी विज्ञान शास्त्री, प्राणी का मतलब जंतु जंतु विज्ञान शास्त्री जो थे थियोडोर स्वान, इन्होंने मिलके कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया। कोशिका सिद्धांत के अनुसार सभी जीवों का शरीर एक या अनेक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। जितने भी जीव होते हैं उनका शरीर का निर्माण जो होता है एक या अनेक कोशिकाओं से मिलकर होता है। अतः कोशिका को शरीर की संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई भी कहते हैं। इनके अनुसार कोशिका की जो उत्पत्ति है, पहले से उपस्थित कोशिकाएँ जो होती हैं उनके विभाजन से होता है। तो कहने का मतलब ये है कि नई कोशिका का निर्माण कोशिका सिद्धांत के अनुसार जो पुरानी कोशिकाएँ होती हैं उनके विभाजन के फलस्वरूप ही होता है। अतः कोशिका को अनुवांशिकी की इकाई भी मानते हैं तथा जीव द्रव्य को इसका भौतिक आधार मानते हैं। कोशिका को अनुवांशिकी इकाई क्यों मानते हैं? क्योंकि कोशिका में पैतृक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में पहुँचाने के तत्व पाए जाते हैं, इसीलिए कोशिका को हम अनुवांशिकी की इकाई भी बोलते हैं। अब है कोशिकाओं के प्रकार। तो कोशिकाएँ होती कितने प्रकार के हैं? कोशिकाएँ मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं। फर्स्ट है प्रोकैरियोटिक कोशिका और सेकंड है यूकैरियोटिक कोशिका। प्रोकैरियोटिक कोशिका किसमें पाई जाती है? जैसे जितने भी सूक्ष्मजीव हैं, जीवाणु, नीले हरे शैवाल, इन सब में जो है प्रोकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है। और यूकैरियोटिक कोशिका पौधे एवं जंतु, जितने भी पौधे और जंतु हैं तथा कुछ शैवाल, इनमें जो है यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है। आगे हम डिस्कस करेंगे प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में अंतर। यहाँ बस इतना ही जानना है। इसके बाद एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीव। तो हमने बताया था ऐसे जीवधारी जिनके शरीर का निर्माण एक कोशिका से होता है, जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम या जितने सूक्ष्म जीव हैं। और बहुकोशिकीय जीव, ऐसे जीवधारी जिनके शरीर का निर्माण अनेक कोशिकाओं से मिलकर होता है, जैसे मनुष्य, जानवर इत्यादि। अब कोशिकाओं का आकार एवं आकृति। कोशिकाओं का आकार और आकृति होता कैसा है? कोशिका जो होता है एक अति सूक्ष्म संरचना होती है, मतलब इनकी संरचना इतनी छोटी होती है कि जिन्हें हम अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते हैं, जिनको देखने के लिए हमको सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है। स्थिति और कार्य के आधार पर कोशिकाएं जो होती हैं विभिन्न आकार की होती हैं, जैसे ये किसी भी आकार की हो सकती हैं, जैसे गोल, लंबी, अंडाकार, बेलनाकार, घनाकार, नलाकार, फीताकार या तस्तरीनुमा। इनका आकार जो होता है वो निश्चित नहीं होता है। इनकी स्थिति और कार्य के आधार पर ये किसी भी आकार या आकृति की हो सकती हैं। प्रायः इनका व्यास जो होता है जीरो दशमलव पाँच से लेकर दो दशमलव जीरो मिलीमीटर तक हो सकता है।
हेलो एवरीवन, पिछले क्लास में हमने पढ़ा था कोशिका। कोशिका होती क्या है और कोशिका का आकार कैसा होता है। अब हम पढ़ेंगे कोशिका की संरचना। तो कोशिका की संरचना पढ़ने के लिए हम एक पादप कोशिका के बारे में समझेंगे। उससे पहले हम ये फिगर बना लेंगे जिससे हर चीज़ को समझने में आसानी रहेगी। पादप कोशिका की संरचना। कोशिका की संरचना अत्यधिक जटिल होती है। पादप कोशिका के निम्नलिखित तीन मुख्य भाग होते हैं। पादप कोशिका को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया। पहला है कोशिका भित्ति, दूसरा जीव द्रव्य और लास्ट है रसधानी या रिक्तिका। कोशिका भित्ति। तो पादप कोशिका के चारों ओर एक परत होती है या आवरण होता है जिसे हम कोशिका भित्ति कहते हैं। यह सामान्य रूप से सेलुलोज नामक सजीव पदार्थ की बनी होती है। जंतुओं में कोशिका भित्ति का अभाव होता है। तो कहने का मतलब यह है कि जंतु कोशिका में जो होता है कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता और पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है। पादप की कोशिका भित्ति को निम्नलिखित भागों में बांटा जा सकता है, जैसे फर्स्ट है प्राथमिक कोशिका भित्ति, द्वितीय कोशिका भित्ति, तृतीय कोशिका भित्ति और मध्य पटलिका। अब कोशिका भित्ति की संरचना, मतलब कोशिका भित्ति किन चीज़ों की बनी होती है। तो सूक्ष्म सूक्ष्मदर्शी से देखने पर पता चलता है कि कोशिका भित्ति जो होती है वो फाइब्रिल की बनी होती है। फाइब्रिल मतलब तंतु। तो कोशिका भित्ति की संरचना जो होती है एक रेशे के समान तंतु जैसी संरचना होती है। फाइब्रिल जो होता है बहुत सारे माइक्रोफाइब्रिल से मिलकर बना होता है, मतलब सूक्ष्म तंतुओं से मिलकर बना होता है, जो विभिन्न लंबाई व व्यास के होते हैं, जिनकी लंबाई व व्यास निश्चित नहीं होता है, वो भिन्न भिन्न लंबाई व व्यास के हो सकते हैं। इनका व्यास जो होता है मुख्यतः सौ से दो सौ एंगस्ट्राम होता है। अब कार्य, कोशिका भित्ति का कार्य क्या होता है? यह कोशिका को दृढ़ता या मजबूती प्रदान करती है। कोशिका भित्ति जो होती है सजीव अवयव से मिलकर बनी होती है। सजीव अवयव जैसे सेलुलोज की बनी होती है जो सजीव होता है, परंतु कोशिका भित्ति को हम निर्जीव ही बोलते हैं। तो कहने का मतलब है कि कोशिका का मुख्य काम क्या होता है? यह कोशिका को आकार, आकृति, सुरक्षा और मजबूती प्रदान करती है। अब है कोशिका कला या जीव द्रव्य कला। कोशिका भित्ति के बाद एक परत पाई जाती है, एक झिल्ली जैसी परत पाई जाती है, जिसको हम जीव द्रव्य कला या कोशिका कला बोलते हैं, जो जीव द्रव्य को चारों तरफ से घेरे रहती है। जीव द्रव्य क्या होता है? कोशिका के अंदर जो भी सजीव पदार्थ पाए जाते हैं उनको हम जीव द्रव्य बोलते हैं। और जीव द्रव्य को जो झिल्ली चारों तरफ से घेरे रहती है उसको हम कोशिका कला या जीव द्रव्य कला बोलते हैं। कोशिका भित्ति के ठीक नीचे एक पतली झिल्ली होती है जिसे हम जीव द्रव्य कला या कोशिका कला या प्लाज्मा झिल्ली बोलते हैं, जो देखने में बहुत पतली होती है और सजीव और लचीली होती है एवं अर्धपारगम्य होती है।
तो कोशिका कला अर्धपारगम्य होती है। अर्धपारगम्य का मतलब ये होता है कि किसी भी चीज़ को ये अपने अंदर से आने जाने देती है, जैसे छलनी जैसी संरचना इसकी होती है। कोशिका कला का निर्माण जो होता है प्रोटीन व वसा के दो दो परतों से होता है। रॉबर्टसन के अनुसार उन्नीस सौ उनसठ में रॉबर्टसन ने कोशिका कला की संरचना के बारे में बताया। इनके अनुसार जो है कोशिका कला का निर्माण प्रोटीन लिपिड प्रोटीन से होता है, जिसको हम पीएलपी मॉडल भी बोलते हैं। तो इनके अनुसार जो होता है कोशिका कला प्रोटीन लिपिड और प्रोटीन की पचहत्तर एंगस्ट्राम मोटी संरचना होती है। जैसे फिगर में दिया गया है कि प्रोटीन लिपिड और प्रोटीन की एक संरचना दोहरी संरचना बनी होती है जो पचहत्तर एंगस्ट्राम मोटी होती है। इस कला के दोनों ओर बीस एंगस्ट्राम मोटी प्रोटीन व मध्य में पैंतीस एंगस्ट्राम मोटी लिपिड की दोहरी परत होती है। तो दोहरी परत का मतलब यह है कि डबल संरचना जो होती है, बीच में जो है लिपिड की संरचना है जो पैंतीस एंगस्ट्राम मोटी है और दोनों तरफ जो है प्रोटीन की संरचना है जो बीस बीस एंगस्ट्राम मोटी है। तो कोशिका कला की संरचना जो होती है वसा और प्रोटीन से होती है, वसा और प्रोटीन से होती है जो दोहरी संरचना बनाते हैं। टोटली इनको पचहत्तर एंगस्ट्राम ये मोटी होती हैं। सभी कोशिकांगों में लगभग कोशिका कला की संरचना जो होती है ऐसी ही होती है, मतलब एक समान ही पाई जाती है। अब इसके बाद हम कोशिका का पादप कोशिका तथा उसके भाग का एक चार्ट बना लेंगे जो हमने फिगर में बनाया हुआ है। इसको हम ड्रा कर लेंगे जिससे आगे पढ़ने में और समझने में हमको आसानी होगी। पादप कोशिका तथा उसके भाग। कोशिका का ये स्ट्रक्चर दिया गया है, इसको हम ड्रा कर लेंगे जिससे आसानी होगी किस कोशिका को कितने भागों में बांटा गया है। तो तीन भागों में बांटा गया है, कोशिका भित्ति, जीव द्रव्य और रिक्तिकाएँ। अब जीव द्रव्य को तीन भागों में बांटा गया है, जीव द्रव्य कला, कोशिका द्रव्य और केंद्रक। ठीक उसी तरह रिक्तिका को भी दो भागों में बांटा गया है, टोनोप्लास्ट और रिक्तिका रस। अब यहाँ पर कोशिका द्रव्य जो है इसको दो भागों में बांटा गया है, जो उपापचय के सक्रिय कोशिकांग और उपापचय के निष्क्रिय पदार्थ। और केंद्रक को भी दो भागों में बांटा गया है, केंद्रक कला और केंद्रक द्रव्य। केंद्रक द्रव्य को दो भागों में बांटा गया है, क्रोमेटिन जाल और केंद्रिक। इसके बाद क्रोमेटिन जाल को दो भागों में बांटा गया है, गुणसूत्र जो होते हैं डीएनए और आरएनए में। अब जितने सारे ये कोशिकांग हैं, लवक, माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गाल्जिका, लाइसोसोम, तारका, इनके बारे में हमको डिटेल में पढ़ना है।
जीव द्रव्य तो जीव द्रव्य का होता है? कोशिका के अंदर जितना भी जीवित पदार्थ होता है उसको हम जीव द्रव्य बोलते हैं, जिसमें कोशिकांग पाए जाते हैं, जैसे लवक, माइटोकॉन्ड्रिया, तारककाय, गाल्जी काय, केंद्रक, ये सारे जितने कोशिकांग जो होते हैं जीव द्रव्य के अंदर ही पाए जाते हैं। जीव द्रव्य की खोज सर्वप्रथम डुजार्डिन ने 1835 में की, लेकिन इन्होंने इसे सारकोड नाम दिया था। इसके बाद पुरकिंजे नामक वैज्ञानिक ने अठारह में जीव द्रव्य नाम दिया। तो कहने का मतलब यह है कि इसकी खोज जो है डुजार्डिन ने 1835 में की, लेकिन इन्होंने इसे सारकोड नाम दिया। जीव द्रव्य नाम जो है इसे पुरकिंजे ने 1833 में दिया था। ह्यूगो वान मोल ने जीव द्रव्य का वर्णन किया। ह्यूगो वान मोल ने जीव द्रव्य का वर्णन किया तथा थॉमस हक्सले अठारह सौ अड़सठ ने जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार कहा। क्यों इन्होंने इसे जीवन का भौतिक आधार कहा? क्योंकि जीव द्रव्य के अंदर कोशिका की जितनी भी जैविक क्रियाएँ होती हैं वो संपन्न होती हैं, इसीलिए हक्सले ने इसे जीवन का भौतिक आधार कहा। अब है जीव द्रव्य के भौतिक गुण। जीव द्रव्य होता कैसा है? जीव द्रव्य एक रंगहीन, अर्ध तरल, लसलसा व जेली के समान पदार्थ है। तो रंगहीन का मतलब होता है कि जिसका कोई कलर ना हो, अर्ध तरल मतलब द्रव के रूप में हो, लसलसा व जेली के समान पदार्थ है। यह कार्बनिक अकार्बनिक यौगिकों तथा गैसों का पानी में घोल होता है। कार्बनिक तथा अकार्बनिक यौगिक और गैस का पानी में घोल होता है। जीव द्रव्य जो होता है दानेदार होता है, कणिका युक्त और तंतुमय या जालिकामय दिखाई देता है। इसी कारण जीव द्रव्य जो होता है लचीला होता है, मतलब आसानी से ये लचीलापन प्रदर्शित करता है। जीव द्रव्य की रासायनिक संरचना, मतलब जीव द्रव्य किन किन पदार्थों से मिलकर बना होता है। तो जीव द्रव्य एक जटिल मिश्रण है जिसमें लगभग तीस तत्व पाए जाते हैं, जिनमें से कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन जो हैं मुख्य तत्व हैं। इसके अतिरिक्त जीव द्रव्य में कार्बनिक तथा अकार्बनिक पदार्थ भी घुले रहते हैं। जीव द्रव्य को निम्नलिखित दो भाग होते हैं, जैसे फर्स्ट है कोशिका द्रव्य, सेकंड है केंद्रक द्रव्य। कोशिका द्रव्य वो होता है जो कोशिका भित्ति और केंद्रक के बीच का भाग जो होता है कोशिका द्रव्य कहलाता है, और केंद्रक के बीच में जो द्रव्य भरा रहता है उसको हम बोलते हैं केंद्रक द्रव्य। कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य को मिला के हम जीव द्रव्य बोलते हैं। जैसे कोशिका द्रव्य क्या है? कोशिका भित्ति तथा केंद्रक के बीच का भाग जो होता है कोशिका द्रव्य कहलाता है। तो कोशिका द्रव्य के अंदर जितने सारे कोशिकांग होते हैं पाए जाते हैं, जैसे लवक हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, गाल्जी का इत्यादि।
कोलिकर ने अठारह सौ बासठ में सबसे पहले कोशिका द्रव्य का वर्णन किया। कोशिका द्रव्य में लगभग 90 परसेंट जल होता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, वसाएँ तथा प्रोटीन्स भी पाई जाती हैं। तो कहने का मतलब यह है कि कोशिका द्रव्य जो होता है एक लसलसा, अर्ध तरल और जेलीनुमा पदार्थ होता है, जिसमें 90 परसेंट जल की मात्रा होती है और इसके अलावा 10 परसेंट जो होता है कार्बोहाइड्रेट, वसा तथा प्रोटीन्स, ये सारी चीज़ें होती हैं जो मिलके कोशिका द्रव्य का निर्माण करती हैं। अब है केंद्रक द्रव्य, इसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं। केंद्रक के अंदर, कोशिका के अंदर जो होता है, केंद्रक बीच में जो होता है, उसमें जो जीव द्रव्य भरा रहता है, जिसमें गुणसूत्र व केंद्रिका उपस्थित होती है, उसे केंद्रक द्रव्य बोलते हैं। अब जीव द्रव्य का कार्य क्या है? तो इसके कार्य निम्न है। फर्स्ट, यह कोशिकांगों के बीच पदार्थों का आदान प्रदान करता है। तो कहने का मतलब यह है कि कोशिका के अंदर जीव द्रव्य में जितने भी कोशिकांग पाए जाते हैं, उनके बीच जो होता है पदार्थों का आदान प्रदान करता है। जो भी पदार्थ का आदान प्रदान होता है उनका नियंत्रण करता है। यह जैव अणुओं के संग्रहण में उपयोगी होता है। यह उपापचयी पथ की तरह कार्य करता है, जैसे ग्लाइकोलाइसिस एक उपापचयी क्रिया है, इसकी तरह यह कार्य करता है जीव द्रव्य। अब है कोशिकांग। कोशिकांग किसको बोलेंगे? कोशिका के अंदर जितने भी अंग पाए जाते हैं उनको हम कोशिकांग बोलते हैं। जैसे लवक हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, गाल्जिका, क्लोरोप्लास्ट, ये सारे जो हैं कोशिकांग कहलाएंगे। तो कोशिकांग में सबसे पहले हमको पढ़ना है लवक, इसको हम प्लास्टिड बोलते हैं। लवक जो होता है सामान्यतः पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। पादप का मतलब पौधों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। ये गोलाकार अथवा चपटे आकार के तथा रंगीन या रंगहीन होते हैं। लवक की खोज सर्वप्रथम अठारह सौ पैंसठ में हैकेल ने की। लवक शब्द का प्रयोग सिम्पर ने अठारह सौ पचासी में किया। तो लवक की खोज जो है हैकेल ने की, लेकिन नाम इन्होंने लवक नहीं दिया। लवक नाम जो है इन्हों इसको सिम्पर ने अठारह सौ पचासी में दिया। लवक के प्रकार वर्णक के आधार पर, वर्णक मतलब रंग के आधार पर लवक जो होता है निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट है हरित लवक, जिसको हम क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। तो ये हरा रंग प्रदर्शित करता है। पौधे के जिस भाग में भी हरा रंग दिखाई देगा उसमें हरित लवक या क्लोरोप्लास्ट उपस्थित होता है। वर्णी लवक, जिसको हम क्रोमोप्लास्ट बोलते हैं, यह रंगीन लवक होता है, मतलब ये हरा रंग छोड़ के कोई भी कलर प्रदर्शित करता है जो वर्णी लवक कहलाता है। लास्ट है अवर्णी लवक, जिसको हम ल्यूकोप्लास्ट बोलते हैं। यह रंगहीन लवक होता है, यह कोई भी रंग प्रदर्शित नहीं करता है।